हेलो फेंट्स मैं मंदीप सोगत करती हूँ आप सभी का अपने चेनल पर फेंट्साज की इस फीडियो में 36 साइस का स्लीव लेस प्रेंसेस काट ब्लाउस का फुल कटिंग इन स्टिचिंग मैं आपके साथ शेयर करूँगी तो यह मैन फैब्रीक है और यह अस्तर का कपड़ा है 80 सेंटीमिटर में यहाँ पर अस्तर का कपड़ा लिया हुआ है और 80 सेंटीमिटर ही मेरा मैन फैब्रीक है अस्तर के कपड़ी को हम अपनी तरफ फोल्ड करके रखेंगे इस तरीके से और मैं इससे बनाऊंगी back open पर अगर आप front open बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं आपको बता दूँगी किस तरीके से cutting करनी है तो देखिए कपड़ी के बंद भाग को मैंने अपनी तरफ fold करके रखा है और अब आपको यहाँ पर total length लेनी है तो total length ले है साड़ी 14 inch साड़ी 13 length मुझे तयार रखनी है इसके बाद देखिए हमें क्या करना है यहाँ पर shoulder लेने हैं साड़ी 5 inch deep neck क्यों कॉर्डिंग measurement ले रही हूँ और armhole लेने हैं 26 inch shoulder ले हैं साड़ी 5 inch armhole लेने हैं 26 inch और यहाँ से हम chased का fourth part ले लेंगे 9 inch तो अपने blouse में 2 inch का भी ले सकते हैं और deep neck है तो deep neck में हम half inch बाहर की तरफ इस तरीके से करते हुए marking करते हैं और बाहर वाली line से ही armhole की गुलाई देंगे इसके बाद देखिए हमें इस तरीके से गुलाई दे देनी हैं camera का measurement लेंगे camera है 30 inch उसका fourth part लेंगे 37 inch 1,5 inch extra margin और 1 inch extra लेंगे back part की plates के लिए ये blouse back open है अगर आप chased और waste में half inch का losing लेना चाहते हैं तो आप half inch losing देखिए यहाँ पर measurement ले सकते हैं इसके बाद देखिए हमने इसे cut कर देना है सबसे पहले हमने back part की cutting की है और इसके बाद हम front part की cutting करेंगे तो फिर से देखिए हमें क्या करना है अस्तर के कपड़े को fold करके रखना है बंद भाग को अपनी तरफ रखेंगे हम यहाँ पर इस तरीके से अच्छे से मैंने इसे plan कर लिया है अब अगर आप इसे front open बनाना चाहते हैं तो कुछ नहीं करना है सिफ आपको half inch extra लेना है अपनी तरफ से अभी मैं half inch ले रही हूँ extra नीचे से length में हम half inch extra लेंगे front part में front part में हमें extra लेना है half inch और high hook की पटी का अगर आप इसे front open बनाना चाहते हैं तो high hook की पटी का आप half inch यहाँ से extra लीजिएगा उसके बाद देखें आपको क्या करना है यहाँपर back part को रख लेना है half inch छोडते हुए बागे सारी marking आप यह half inch high hook की पटी का छोडते हुए कीजिएगा मैं इसे back open पर बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पर आगे से बराबर करके से रख लिया है सिफ नीचे से मैंने हाफ इंच एक्स टर लिया है इसके बाद देखे हमें क्या करना है as it is marking कर देनी है यह देखे इस तरीके से back part के according हम as it is यहाँ पर marking कर लेंगे इस तरीके से और अब हम back part को हटा लेंगे back part को हटा लेना है और अब हम यहाँ पर armhole के लिए mark कर लेंगे 5.75 इंच पर armhole का shape हमें दे दिना है इस तरीके से यह देखे यहाँ पर हमने यह shape draw कर लिया है और armhole के गुलाई भी दे दी है अब हमें इसे cut नहीं करना है गुलाई मैंने सिफ 1.5 इंच की ही दिये क्योंकि यह deep neck है deep neck में हम गहराई ज्यादा नहीं देते हैं अब हमें princess cut के लिए extra margin चाहिए तो यहाँ से हम लेंगे armhole उस तरफ से 1 इंच और नीचे कमर की तरफ से ले लेंगे हम 2 इंच एक्स्ट्रा आप बढ़ा कर ही लीजेगा कम मत लीजेगा अगर आप बढ़ा कर लेंगे तो fitting करते समय हम इसे cut करके निकाल देंगे अगर एक्स्ट्रा पार होगा तो और अब हम इसे कर लेंगे cut तो हमारा front part भी यहाँ पर देखे अब हमें गले का measurement लेना है यहाँ पर तो गले का measurement है वो रखोंगी देखे मैं गले की मार्किंग मैं नहीं आपर कर ली है यह वाला part record नहीं हो पाया गले का measurement मैं आपको बता देती हूं मैं इसे cleave lace पर और neck को broad बना रही हूं अगर आप कम broad रखना चाहते हैं तो आप गले की चुड़ाई उपर से वो ढाइन ची लीजेगा मैं नहीं हापर मैंने यहाँ पर गले की width रखी है 5-3 inch और अगर आप यहाँ पर पटी जो shoulder पटी होती होती उसे कम करना चाहते हैं तो आप arm Best तरफ से कम कर सकते हैं neck की width रखी है 4- == 5-3 inchrying दिच नाइक विट रखी है6- और मैं तो दिखें यहां से आपको मार्क करना है तो यहां पर देखें विर्थ में मार्क कर रही हूं साड़ी तीन इंच पर 3.5 इंच पर उपर से टक्स पॉंट आपको लेना है साड़ी 10 इंच पर 10.5 इंच पर टक्स पॉंट लेंगे हम और यह जो टक्स पॉंट वाली लाइन है उ इसके बाद हम इस शेप को आर्मोस तरफ मिला देंगे। और यहाँ पर हम वुर्थ में मार्व करेंगे 5-2 इंच पर. मार्कर आपको 2 इंच करूं है। यहाँ जबाई अमें आपको देवाल लेना है यहाँ उंस. में नीचे से टक्स लिया है पॉना दो इंच, लेंथ में लिया है दो इंच और प्रिंसस कट का शेफ आपको ड्रॉ कर देना है अब इस मार्किंग को हम उपर की तरफ मिला देंगे इस तरीके से मार्किंग हमारे कमप्लीट हो गई है अब हमने इसे कट करके अलग-अलग कर देना है दोनों पार्ट को यह देखिए यहां से हलका सा चार्ट लेंगे और प्रिंसस कट वाला पार्ट पिछो है उसे इस तरीके से कट कर देंगे मार्किंग के अकॉर्डिंग यह देखिए अब हम फ्रंट पार्ट के कटिंग हो गई बैक पार्ट का गला कट करेंगे यहाँ पर गले के लिए मेजरमेंट लेंगे तो नेकवेट में आपको बताया था पौना तीन इंच ली है अगर आप कम रखना चाहते हैं तो धाई इंच भी ले सकते हैं गले की लंबाई ली है साड़ी दरस इंच और नीचे से नेकवेट ली है साड़ी तीन इंच तो पीछे का गला आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं जैसा भी आपको बनाना होगा मैं यहाँ पर पौर्ट शेप बना रही हूं डीप पर फैला हुआ यहाँ पर पौर्ट नेक बनाएंगे और दोनों ही गले में हम लगाएंगे पेपर पेस्टिंग अभी मैं इसे मैं फैब्रिक पर कट कर लेती हूं मैं फैब्रिक पर मैंने इसे कट कर लिया है और एक आसान तरीका बता रही हूं पेपर पेस्टिंग पर इसे ड्रॉ करने का पेपर पेस्टिंग को आपको डबल फोल करके क्रीस बना लेनी है मतब कि सेंटर में एक लाइन बना लेनी है और इस लाइन के यहां से आपको पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से रख लेना है क्रीस आपको दिख रही होगी वहीं से आपको इससे रखना है और मार्किंग आपको उपर की तरफ दिख रही होगी तो इसी तरीके से मार्किंग कर लेनी है साइट से 1 इंच एक्स्टर लेते हुए आपको मार्क कर देना है और इसे कट कर देना है तो यह बहुत ही असान तरीका है अलग से आपको पेपर पेस्टिंग पे आपको मेजरमेंट लेने की जरुवत नहीं पड़ती है और अब हम इसे कट कर लेंगे इसके बाद मैं आपको सिलाई के समय बताऊंगी फ्रेंट वाला नेक्य से कट करना है आपको आगे और पीछे के दोनों ही पार्ट पर हम पेपर पेस्टिंग लगाएंगे जिससे कि आपके ब्लाउस में एक बहुत ही अच्छी फिनीशिंग आजाएगी बहुत ही फिनीशिंग के साथ आप इसे बना सकते हैं यह एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है अस्तर वाला उसके उपर इसे रखकर आप पेस्ट कर लीजेगा या फिर सिलाई लगाकर आप इसे अटेज कर दीजेगा सारे ही पार्ट आपको साथ में रख लेने हैं तो चली अब हम करेंगे इसकी स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से आपको इसकी स्टिचिंग बताऊंगी और फिटिंग लगाना भी सीख सकते हैं वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा लास्ट तक एक और पेपर पेस्टिंग मैंने इस तरीके से लिया है जैसे हमने बैक का कट किया था और इसके बाद इसे भी हम देखिए इस तरीके से मार्क कर लेंगे साइट से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए मार्क कर लेंगे और इसे कट कर देंगे उपर से हाफ इंच छोड़ते हुए कट कर रही हूँ एकदम से गला हमारा अगर हम पूरा इससे कट कर देते हैं तो गला फेल जाता है तो आदा इंच छोड़ते हुए कट कीजीगा अस्तर वाला एक्स्टर फैब्रिक आपको लेना है और उसके ओपर इस तरीके से एक सिलाई लगाकर इससे अटेज कर देना है एक्स्टर फैब्रिक को आपको कट करके निकाल देना है इस तरीके से और अब हम इसे साइट से फोल्ड कर लेंगे finishing के साथ आप इसे neck को fold कर लीजेगा इस तरीके से यह देखिए अब हम इसे double fold करके यहाँ पर center mark कर देंगे इस तरीके से हमने यहाँ पर center mark कर लिया है center में cut लगा दिया है इसके बाद देखिए क्या करना है यहाँ पर दोनु पार्ट को हम साथ में joint कर लेंगे man fabric और अस्तर के कपड़े को इस तरीके से साथ में joint कर देना है अच्छे से finishing के साथ हम इसे attach कर देंगे और इसका extra fabric cut करके निकाल देंगे extra fabric को cut करके निकाल देना है और इसे double fold करके आपको center mark कर लेना है center में cut लगा दिया है उसके बाद हमें chalk से यहाँ पर सीधी सीधी marking कर लेनी है उसके बाद हमें यहाँ पर blouse के center marking से center marking मिलाते हो एक roughy stitch लगा देंगे और यहाँ पर neck के according हमें सिलाई लगा देनी है तो बिल्कुल paper pasting से चिपकाते हुए हम दोनों तरफ से सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से और अब हम इसका extra fabric cut करके निकाल देंगे center से आपको कपड़े को cut कर देना है और पूरे ही pattern पे चुटे-चुटे cut लगा देनी है यह cut लगाने से गला आपका अच्छी तरीके से पलट जाता है अब हम एक सिलाई अस्तर के कपड़े को इस तरफ करते हुए अस्तर के fabric पर लगाएंगे और अब हम गले को अंदर की तरफ fold कर देंगे तो अच्छे से finishing के साथ आप इसे अंदर की तरफ fold कर दें अस्तर का जो कपड़ा है वो बाहर की तरफ नहीं दीखना चाहिए इसके बाद देखिए क्या करना है यहाँ पर उपर से finishing के एक सिलाई लगा देनी है सिलाई में लगा ली है और अब हम princess cut part को attach करेंगे यहाँ पर अस्तर के साथ तो दोनों part को पहले आपको आपने सामने की तरफ रख देना है और सिलाई लगा कर इससे attach करना है अस्तर के साथ हम इसे joint कर लेंगे extra fabric को आपको cut कर देना है और दूसरा part पीसी तरीके से तयार कर लेना है दोनों part में नहीं आपर ready कर लिये हैं अब हम इसे blouse के उपर attach करेंगे तो दोनों ही part को आप ध्यान रखेगा आपको नीचे से ही attach करना है उपर से attach नहीं करना है नीचे से half inch का margin cover करते हुए हम इसे attach करेंगे अगर उपर arm हो उस तरफ से कोई भी भाग आपका बड़ा चुटा होता है आगे पीछे होता है तो हम उसे cut करके बराबर करेंगे तो आप देख सकते हैं मैंने नीचे से ही joint किया है और दूसरा वाला part भी मैं नीचे से ही joint करूंगे arm हो उस तरफ से आपको नहीं करना है दोनों part हम नीचे से joint करेंगे और इसके corner पे भी एक सराई आप लगा सकते हैं ताकि धागे ना निकले ये देखे दोनों part हम ने यहाँ पर attach कर दिये हैं princess कट के और अब हम करेंगे arm होल की गहराई तो जितनी मैंने आपको बताई थी half inch की क्योंकि sleeveless भी है और यहाँ पर deep neck भी है तो सिफ half inch की गहराई करेंगे अगर आप इसमें sleeves लगाना भी जाते हैं तो measurement same रहेंगे आप इसमें sleeves अटेच कर सकते हैं दोनों तरफ से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा कर pack कर दिया है और अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ कमर पट्टी कमर पट्टी के चोड़ाई ली है मैंने 1.5 inch और नीचे से half inch margin cover करते हुए हम कमर पट्टी यहाँ पर attach कर देंगे इस तरीके से कमर पट्टी को आपको अंदर की तरफ fold कर देना है finishing के साथ और सिलाई लगा लेनी है तो कमर पट्टी लगाने के साथ ही हमारा जो front पार्टे वो बनके पुरा complete हो गया है यह दिखिए तो अब हम यहाँ पर ready करेंगे अपना back part back part को man fabric को रस्तर के साथ आपको attach कर देना है extra fabric को cut कर दिया है और अब हम इसे double fold करके करेंगे center mark उपर और नीचे की तरफ center marking आपको इस तरीके से कर देनी है chalk से सीधी सीधी marking करेंगे उसके बाद हम अपना यह वाला paper pasting वाला part लेंगे मैंने back side में बनाया है pot neck आप अपनी पसंद से कोई भी neck बना सकते हैं अपनी पसंद से जैसे square हो गया round shape हो गया इसे भी मैंने सिलाई लगा कर attach कर दिया है इसका extra fabric cut करेंगे और इसे side से finishing कर देंगे fold करके तो मैंने इसे fold कर लिया है अब हम इसका भी center mark करेंगे और सीदी सीदी marking यहाँ पर कर लेंगे उपर की तरफ आपको एक छोटा cut लगा देना है इस तरीके से यह हम नहीं यहाँ पर center mark कर लिया है अब blouse का center marking और neck का center marking दोनों मिलाते हुए आपको एक rough stitch लगा दीनी है इस तरीके से हम एक rough stitch यहाँ पर लगा लेंगे और neck की according सिलाई लगा लेंगे जैसे हमने front neck में लगाई थी paper pasting से बिलकुल चिपकाते हुए इसके बादे कि क्या करना है आपको यहाँ पर इसे cut कर देना है एक पेर का margin रखते हुए हम इसे cut करेंगे और पूरे ही neck पर लगाएंगे चोटे-चोटे से cut यह देखिए इस तरीके से ध्यान रखिएगा सिलाई ना कटें सिलाई के पास तक ही लगाना है इसके बादे हम एक सिलाई यहाँ पर असर के कपड़े को इस तरफ करते हुए आपको सिलाई गला पट्टी के उपर लगानी है और ध्यान रखिए का अभी हमें इस पर फिनिशिंग नहीं करनी है सिलाई लगा कर इसे ही हम छोड़ देंगे अभी अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा फिनिशिंग के साथ रेडी हो गया है अब नीचे से जो हमने सेंटर कट लगाया था वहां से आपको इसे कट कर देना है क्योंकि हमने इसे बनाया है बैक उपन तो यहाँ पर दोनों पार्ट हमने अलग-अलग कर दिये हैं सिलाई लगा कर इसे पैक कर दीजेगा और यहाँ पर इसे पोल्ड करते हुए आपको प्लिट्स डाल दीनी है इस तरीके से साड़ी तीन इंच की लंबाई में मैंने प्लिट्स ली है क्योंकि डीप नैके और अब हम लगा लेंगे इस पर हाई हुक की पट्टी तो हाई हुक की पट्टी आप अपनी पसंद से किसी भी तरफ पर लगा सकते हैं नीचे से हाफ इंच का मार्जिन कवर करते हुए हमने हाई की पट्टी अटेज की है इस तरीके से तो आप देख सकते हैं मैं आपर कैसे लगा रही हूँ ऐसे ही लगानी होती है इससे फिनीशिंग अच्छी दिखती है यह दिखिए एक्स्ट्र पट्टी को नीचे से आपको कट कर देना है और अब हम दूसी तरफ लगा लेंगे हुक की पट्टी हुक की पट्टी को भी मैंने डवल फोल्ड करके लिया है आपर ऊपर से हमारे गले में फिनीशिंग हो चुकी तो आपको फोल्ड कर देना है इसे हाई हुक के पट्टी लगाने के बाद आप चेक कर लिजेगा कहीं से कोई बड़ा चोटा तो नहीं हो रहा है हो रहे हैं तो कट करके बराबर कर लिजेगा बेक साइट की शोल्डर पटी को आपको रखना है बाहर की तरफ और देखी मैं इस तरीके से आपको बता रही हूँ और यहां से देखे गले के पास से गले की दो पॉइंट छोड़ते हूए आप इसे इस तरीके से रखिएगा देखेगा जहांपर मेरा हाथ ही और यहां पर हम सिलाई लगाएंगे इस तरीके से उपर से हाफ इंच का मार्जिन कवर करते हुए आपको शुल्डर को जॉइंट करना है बैक साइट का गलापटी को बहार की तरफ निकालते हुए डबल सिलाई लगा सकते हैं आप इस पर यह देखें अब हम यहाँ पर क्या करेंगे बैक साइट का जो हमारा गलापटी है उसे उपर की तरफ फोल्ड कर देंगे और एक सिलाई और लगा लेंगी यहाँ पर इस तरीके से अब इसे खोलेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अंदर भी फिनिशिंग दीखेगी और को जोइंट कीजेगा अगर बैक साइट में नहीं लगाया है फ्रेंट में लगाया है आपने पेपर पेस्टिंग तो आप इसी तरीके से शोल्डर को जोइंट कर सकते हैं तो आप हम बैक पार्ट के गले पे भी फिनिशिंग कर देंगे इस लाई लगा कर और इस पट्टी पे आपको अंदर की तरफ हाज से सुई से तुरपाई करनी होती है अब हम करेंगे इसका एक्स्टर फैब्रिक कट जो हमने फ्रेंट पार्ट में लिया था तो फ्रेंट पार्ट का करेंगे सेंटर मार्किंग और उसके उपर रखेंगे हम बैक पार्ट को पिन अप कर लीज करना है हाई की तरफ से आपको हाई की पटी बाहर की तरफ करते हुए सेंटर से इसे पिन अप करना है और इधर से भी हम इसे बराबर कर लेंगे तो इस पार्ट हमारा कटिंग में खुल गया है तो उस पर मैंने सिलाई लगा दी है अब मैं यहापर तीछी पटी कट कर रहे और इसे हम half inch का margin cover करते हुए आर मोल पर attach करतेंगे हलका सा पटी को खीच के लीजेगा डीला ना छोड़े इस तरीके से ज्यादा भी नहीं खीचना है नहीं तो सल ला जाएंगे थोड़ा खीच के लीजेगा ज्यादा नहीं खीचना है और पटी को attach करने के बाद इस पर आपको छोटी-छोटी cut लगाते नहीं यह देखिए इस तरीके से cut लगाने के बाद पटी को हम एक सिलाई इस तरफ करते हुए पटी के उपर लगाएंगे इसके बाद हम इसकी जो extra part रहेगा उसे cut कर देंगे फिर इसे हम single fold करेंगे इस तरीके से एक single fold करना है फिर इस पटी को हम पूरा अंदर की तरफ fold कर देंगे और उपर finishing की सिलाई लगा लेंगे सेम आपको दूसी तरफ का part भी इसी तरीके से आर मोल पर finishing दे दिनी है यह देखें, finishing के साथ हमारा यहाँ पर arm mold ready हो गया है दूसी तरफ का भी मैंने इसी तरीके से कर लिया है अब मैं इसे इस तरफ करते हुए एक सिलाई लगा लूँगी यहाँ पर blouse के सीधी तरफ तो यह गुम सिलाई होती है जो अंदर की तरफ चली जाती है सिलाई लगाने के बाद भी मैं extra fabric cut करूँगी आप अपने blouse को अपको उल्टा कर लेना है man fitting लगाने के लिए मैंने अपने blouse को man fitting के लिए उल्टा कर लिया है और center mark कर लिया है center से हमने यहाँ पर mark किया है 36 size का fourth part ले लेना है 9 inch कमर का ले लिया है 7.5 inch fitting की सिधी सिलाई लगा लेंगे same इसी तरीके से दूसरी तरफ का part भी आपको fitting कर लेना है chest or waist का fourth part ले लेना है तो friends हमारा यह जो blouse से वो बनके ready हो गया है आपको आज कई वीडियो केसा लगा है मुझे comment करके ज़रूर बताएगा वीडियो को like show ज़रूर कीजेगा और चैनल को subscribe ज़रूर करें धन्यवाद